इनका जो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आज प्रेजेंट किया गया है उसे शॉर्ट में एक नज़र देखते हैं, उसके बाद इस शेयर की भी चर्चा हम लोग करेंगे। फ्रेंड्स, इस jain irrigation के बारे में आप लोग अगर देखेंगे डेटा तो आप अवश्य कहेंगे कि इसमें हम लोगों को अभी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसकी बदौलत ये स्टॉक आने वाले छः महीने में बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिटर्न देने जा रही है। फ्रेंड्स, आपके सामने इस कंपनी के कंसोलिडेटेड डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं और ये जो फिगर है ये इन लाख में है, लेकिन इसे हम करोड़ में कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि jain irrigation जो कंपनी है उसका डीवीआर शेयर भी है। It means अगर आप बीएसई और एनएसई पे सर्च करेंगे तो jain irrigation का दो आपको स्टॉक देखने को मिलेंगे, एक ऑर्डिनरी शेयर मिलेंगे, it means Jain irrigation system limited मिलेंगे, और दूसरा jain irrigation सिस्टम डीवीआर देखने को मिलेंगे, जैसा कि टाटा मोटर्स का है। फ्रेंड्स, इनका जो शेयर प्राइस है ऑर्डिनरी शेयर का वो तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, जबकि इनका जो डीवीआर शेयर है उसका प्राइस सत्रह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। इस मार्केट में चार ऐसे डीवीआर शेयर हैं, जैसे कि टाटा मोटर डीवीआर है, jain irrigation का भी डीवीआर है, इसके बाद फ्यूचर इंटरप्राइजेस का भी डीवीआर है, इसके अलावे गुजरात एनआरई कोक का भी डीवीआर है। It means इस स्टॉक मार्केट में हमारे नॉलेज में चार ही स्टॉक हैं जिसके डीवीआर हैं। इसके अलावा भी अगर आपके नॉलेज में कोई ऐसे शेयर है जिसका डीवीआर इस स्टॉक मार्केट में है तो आप मुझे कमेंट में अवश्य इन्फॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं jain irrigation की। फ्रेंड्स, इनका जो इस बार टोटल इनकम पोस्ट किया गया है वो बहुत ही शानदार है, देखने को मिला है। आप यहाँ देख सकते हैं 2017 करोड़ 37 लाख का ये कंपनी अपना टोटल इनकम पोस्ट करती है। इसके अलावा अगर पिछले क्वार्टर की बात करेंगे 1620 करोड़ 21 लाख का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में 1619 करोड़ 70 लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप क्वार्टर वाइज कंपेरिजन करेंगे या फिर ईयरली वाइज कंपेरिजन करेंगे तो jain irrigation का जो इनकम है वो बेतहाशा उछलते हुए यहाँ दिख रहा है। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो jain irrigation इस बार जो एक्सपेंस किया है वो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ देख सकते हैं 2033 करोड़ 26 लाख का ये कंपनी अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट करती है। तो पिछले क्वार्टर में जो ये कंपनी एक्सपेंस की थी वो 1706 करोड़ 47 लाख का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में jain irrigation ने अपना एक्सपेंस पोस्ट किया था 1776 करोड़ 74 लाख का। तो फ्रेंड्स, इनका जो एक्सपेंस है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर इंक्रीज किया है। और इसका सबसे बड़ा रीजन ये है फ्रेंड्स कि यहाँ पे इनका जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम है इसमें इन्होंने ज़्यादा कॉस्ट किया है। तो ऐसा नहीं है ये जितने रॉ मटेरियल्स परचेज किए हैं वो सारे के सारे इसी क्वार्टर में इन्वेस्ट कर दिए होंगे, यानी खर्च कर दिए होंगे। नहीं, कुछ ऐसे भी रॉ मटेरियल्स होंगे जो इनके पास बचे होंगे और कंपनी को प्रॉफिट भी हुआ है। इसकी भी चर्चा हम इस वीडियो में आपके सामने करेंगे और उस डेटा को भी दिखाएंगे वास्तविकता क्या है और इसमें एफ I Is और डी I Is माल क्यों उठा रहे हैं।
तो चलिए सबसे पहले अब हम जान लेते हैं कि इस कंपनी को नेट प्रॉफिट शुद्ध लाभ कितना हुआ है। इस बार कंपनी को उनचास करोड़ इक्यावन लाख का बहुत बड़ा लॉस हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में नवासी करोड़ छियासठ लाख का बहुत बड़ा लॉस हुआ था, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में बहत्तर करोड़ तीन लाख का कंपनी को बहुत बड़ा लॉस हुआ था। तो फ्रेंड्स, अगर आप लॉस की चर्चा करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का जो लॉस है वो पूरी तरह से आधा हो गया है और कंपनी प्रॉफिट की तरफ मूव कर रही है। और इतना आप समझ ले, हम अभी आपको बताना चाहेंगे कि इनका जो अगला क्वार्टर आने वाला है ये कंपनी प्रॉफिट में आने वाली है, इसमें कहीं से कोई संदेह नहीं होनी चाहिए। इसके बारे में भी हम आपको डेटा देंगे और बात करेंगे कि अगला जो इनका क्वार्टर आने वाला है वो प्रॉफिट में क्यों आएंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तो आपने इस कंपनी के कंसोलिडेटेड डेटा को देखा है और हम अभी आपके सामने इस कंपनी के एक और डेटा को प्रेजेंट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये भी डेटा jain irrigation का है और ये इस कंपनी के स्टैंड अलोन है। फ्रेंड्स, स्टैंड अलोन डेटा और कंसोलिडेटेड डेटा में यही फर्क होता है कि कंसोलिडेटेड डेटा किसी भी कंपनी के सब्सिडरी कंपनी को मिला करके देखा जाता है। इट मीन्स उनका ऑल ओवर जितना भी बिजनेस है उसे उसमें इंक्लूड किया जाता है और उसमें लॉस और प्रॉफिट को देखा जाता है। लेकिन स्टैंड अलोन पार्टिकुलर उसी कंपनी के बारे में बताया जाता है कि इस पार्टिकुलर उस कंपनी सेगमेंट से कितना बिजनेस कंपनी को जनरेट हुआ है। तो हम सिर्फ और सिर्फ jain irrigation का ही डेटा देख रहे हैं, इनकी सब्सिडरी कंपनी को हम छोड़ रहे हैं। तो यहाँ आप देखिए कि jain irrigation को इस बार जो नेट प्रॉफिट हुई है वो बहुत ही शानदार हुई है। अब यहाँ देख सकते हैं कि आफ्टर टैक्स यहाँ इनको 22 करोड़ बावन लाख का बहुत ही शानदार प्रॉफिट हुआ है इस क्वार्टर में, जबकि पिछले क्वार्टर में 12 करोड़ तैंतीस हजार का jain irrigation को लॉस हुआ था, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में 55 करोड़ अंठावन लाख का कंपनी को लॉस हुआ है। तो इस बार कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है और इनका जो अगला क्वार्टर आने वाला है वो डेफिनेटली कंपनी प्रॉफिट में आने वाली है। ये 90% चांस है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, आप ऐसा मत समझिए कि सिर्फ हम यही दोनों डेटा को देख करके बता रहे हैं कि अगला जो इनका क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला है वो प्रॉफिट में आने वाले हैं। नहीं फ्रेंड्स, इसके बहुत सारे डेटा को हम माइनिंग किए हैं। अगर उन सारे डेटा को आपके सामने प्रेजेंट करेंगे तो ये वीडियो कम से कम आधे घंटे से ऊपर की हो जाएगी। आप बस इतना समझिए कि इनका जो अगला क्वार्टर आने वाला है उसमें जो इनका क्वार्टर रिजल्ट प्रेजेंट किए जाएंगे कंसोलिडेटेड डेटा का, उसमें आपको अवश्य प्रॉफिट देखने को मिलेंगे। कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आते हुए आपको अवश्य दिखेगी।
और यही कारण है कि इसमें डीआईआईज की भी होल्डिंग इसमें बढ़ी है। इसके अलावा जो इनका jain irrigation के जो प्रमोटर्स हैं वो भी अपने स्टेक को इसमें इंक्रीज किए हैं। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में वही लोग इन्वेस्ट करें जो रिस्क ले सकते हैं। लेकिन फिर से हम आपको कहना चाहेंगे कि इसका यह मतलब नहीं है कि आप सारे के सारे पैसे इसी स्टॉक में इन्वेस्ट करें। आप कुछ पैसा अवश्य jain irrigation में इन्वेस्ट करें। आने वाले सिक्स मंथ में ये स्टॉक आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। फ्रेंड्स, बहुत लोग कंफ्यूज होंगे कि डीवीआर और ऑर्डिनरी शेयर में क्या डिफरेंस है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग हंड्रेड लोग मुझे कमेंट करके
बताएंगे कि अगर आप लोग ऑर्डिनरी शेयर और डीवीआर शेयर में अगर डिफरेंस वाला वीडियो चाहते हैं तो डेफिनेटली हम आप लोगों के लिए ऑर्डिनरी शेयर और डीवीआर शेयर में क्या डिफरेंस है उसकी डिटेल में जानकारी आपको हम प्रोवाइड करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।